हेलो चल्डरन, वेलकम तुर तुमाइम्स ओनलाइन क्लास बच्चों, आज हम आपकी क्लास थर्ड के इंग्लिश के टेक्स्ट बुक के सेकेंड लिसन अरुन्स फैमिली का फॉर्थ पार्ट करेंगे शुरू करने से पहले अगर बच्चों आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले और उसी के साइट में जो बेल आइकन है उसको जरूर प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली सभी वीडियो उसकी नोटिफिकेशन्स आपको मिलती रहे तो चलिए शुरू करते हैं देखो बच्चों हमने पेज नंबर 17 पर मैचिंग तक कर लिया था आज हम इससे आगे करेंगे पेज नंबर 18 से शुरू करेंगे चलो अब नेक्स्ट पेज पर चलते हैं पेज नंबर 18 पर देखो बटा इन ग्रैमर पोशन में फर्स्ट कम्प्लीट टेबल को पूरा करो यह जो तालिका दी है उसे पूरा करना है एक आपके लिए किया हुआ है देखो यहाँ क्या किया हुआ है समझते हैं और हमें कैसे टेबल कम्प्लीट करनी है इस एक्जाम्पल से हम समझेंगे देखो यह क्या लिखा है बॉय बॉय मीज होता है लड़का और गर्ल गर्ल मीज लड़की इट मीज यहाँ पर मैस्क्यूलाइन को फेमिनाइन में चेंज किया हुआ है यहाँ पर जेंडर चेंज किया हुआ है मैस्क्यूलाइन को हिंदी में कहते हैं पुलिंग और फेमिनाइन को हिंदी में कहते हैं स्ट्रेलिंग ठीके, it means बिटा हमें यहाँ पर gender change करना है, अगर masculine है तो उसको feminine में change करना है, feminine दिया हुआ है तो उसको masculine में change करना है, let's start, देखो यहाँ पर है he, he किसके लिए use होता है, देखो अगर हमारे पास noun है boy, uncle, father, husband, son, nephew, sir, ठीके, ठीके, तो हम उनके लिए जब pronoun use करेंगे, तो he use करेंगे, ठीके, और, यहाँ पर क्या हो जाएगा, अगर हम feminine words के लिए feminine nouns जो हैं, उनके लिए हमें use करना है तो हम she use करेंगे, ठीके, it means she क्या है, feminine word है, और he she mesculine word है, छिक है, तो he के क्या हो जाएगा? she, इसी तरीके से देखो यहाँ तो कुछ नहीं दिया हुआ, यहाँ madam दिया हुआ है, madam दिया हुआ है, तो इसको हमें change करना है, किसमें? masculine में, उसका हो जाएगा, sir, ठिक है? gender change करेंगे तो, यहाँ है father, father मतलब पिता पिता को चेंज करेंगे तो क्या आएगा फिमिनाइन बन जाएगा मदर माता आप देखो यहां कुछ नहीं दिया हुआ था यहां दिया हुआ है सिस्टर सिस्टर दिया हुआ है मतलब बहन बहन का जेंडर चेंज करेंगे तो क्या आएगा ब्रदर भाई अंकल अं मतलब डादा, husband, इसको हिंदी में पती कहते हैं, जब इसका जेंडर चेंज करेंगे, तो क्या हैगा, wife, मतलब पतनी, यहाँ पर देखो, niece दिया हुआ है, niece का आर्थ होता है, भांजी, जब इसको हम चेंज करेंगे, masculine में तो बन जाएगा, nephew, nephew का आर्थ होता है, भांजा, यह यह complete हो गए है, अब नीचे चलते हैं, number second पर, देखो, read the lesson again and pick out the plural form of words given in the box, part को दुबारा पढ़ो, और, इस box में जो शब्द दिये हुए है, उनकी plural form को, छाटो, plural form मतलब, बहु अचन रूप को, one has been done for you, एक आपके लिए किया हुआ है, देखो, यहाँ year लिखा है न, year का years बनाया हो है, मतलब क्या किया हो है यहाँ पर, यह है singular form, ठीक है, एक वचन रूप, एक वचन मतलब, एक, जो संख्या में एक हो, और, plural होता है, जो संख्या में एक से अधिक हो, दो या दो से अध ठीक है, अब years लिखा हुआ है, year का मतलब साल, years का मतलब एक से ज्यादा साल, ठीक है, अब यहाँ देखो पिटा, पेरेंट लिखा हो, अभी भावक, तो इसको जब हम plural में चेंज करेंगे, तो क्या आएगा, पेरेंट साएगा, देखो, यह लिख दिया मैंने, पेरेंट, अब देखो पेटा, next है, vegetable, vegetable मतलब सबजी, और इसका plural form क्या होगा, इसकी plural form होगी, vegetables, s लग जाएगा, देखो, लग जया न, s, इसमें भी s लगा हुआ है, इसमें भी s लगा हुआ है, इन सभी में, जब हमने s, add कर दिया, तो क्या बनगी, plural form बन गई, इनकी यह similar form है, next है grandparents, जो दादा दादी हैं, उन्हें grandparents बोलते हैं न, तो इसको जब plural form में change करेंगे, तो क्या आएगा, grand parents, s लग जाएगा, उसके साथ, यह देखो, ऐसे, next है friend, friend मतलब एक मित्र, और जब plural form लिखेंगे, तो क्या आजाएगा, friends, यह देखो, ऐसे, इसमें भी, kya add हो गया है, s add हो गया है, सभी में s add होकर, plural form बन गई है, देखो बिटा, हम यहाँ पर देखें तो, यहाँ पर देखो, क्या लिखा है, bench लिखा है न, इसके पीछे क्या लगा हुआ है, ch लगा हुआ है, अब इसको जब हम plural form में change करेंगे, तो यहाँ पर, yes लगा दिया है, है न, ध्या देखो एक चीज, यहाँ पर last में sh दिया हुआ है, इसमें देखो, जब इसकी plural form लिखी गई है, तो यहाँ पर, क्या हो गया है, यहाँ, yes आ गया है, है न, अब देखो, यहाँ पर, यहाँ पीछे x दिया हुआ है, यहाँ भी जब plural form बनाई है, तो, yes लिखा हुआ है, bench मतलब एक bench, benches मतलब एक से जयादा bench, ठीक है, इसी तरीके से यहाँ पर plural form लिखी हुई है, bush, bushes, box, boxes, और bus, यहाँ बस लिखा हुआ है, बस ठीक है, यहाँ भी es add किया है, जब पीछे s आया है, तो, यहाँ पर देखो, पिटा, double s आया है, तो भी es add किया है, class, classes, तो देख देखो, जिन भी words के end में, chi, shi, x, s और double s आय, उनके पीछे es लगता है, उनकी plural form बनाने के लिए, ठीक है, देखो, इनके पीछे यह सब थे ना, जो मैंने बताया अभी, ठीक है, इस तरीके से plural form में change हो जाते हैं, यह es add करके, तो बच्चों, आज के लिए इतना ही, इससे पहले वाला part देखने के लिए, और पहला chapter देखने के लिए, और बाकी subjects की videos देखने के लिए, आप मेरे channel educational vibes with रितु मलिक and educator पर जाकर देख सकते हैं, और study कर सकते हैं, तो फिर मिलते हैं, next video में, तब तक के लिए, बाई झाओ, आओ, झाओ, आओ, हाओ, घूर को जुचों, आज के लिए, को और दान ही, अग्ग हैं, अज के लिए, झाओ, बच्चों, और पर झाला के लिए याओ, आवे बच्चों equally an जओ, याँ हैं, और?